नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में Ganga, Son और Punpun नदी का बढ़ा जलस्तर। Bihar के सड़सठ पदाधिकारी इस साल प्रमोशन से बनेंगे IAS. अब Bihar को नहीं खरीदनी पड़ेगी बिजली। श्रावणी मेले की तैयारियों को दिया जा रहा अंतिम रूप। वर्ल्ड कप 2023 में टीम इंडिया की नैया पार कराने को लेकर Chris Gayle ने की भविष्यवाणी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SSC में MTS व Havildar के एक पदों पर निकली भर्ती। बीते दिन SSC की ओर से मल्टीटास्किंग स्टाफ और Havildar के एक पदों पर भर्ती करने के लिए भर्ती परीक्षा 2023 का नोटिफिकेशन जारी कर आवेदन की शुरुआत कर दी गई है, जो कि 21 जुलाई तक चलेगी। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार आवेदन करने के लिए 21 जुलाई तक SSC की आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। मालूम हो कि SSC की ओर से जारी किए गए कैलेंडर के अनुसार यह भर्ती 14 जून को आनी थी, लेकिन कुछ तकनीकी कारणों से उस समय जारी नहीं हो सका। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Havildar पद पर चयनित होने वालों की तैनाती Central Board of Indirect Tax and Custom और सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स में होगी। बता दें कि इसकी परीक्षा 1 से 29 सितंबर तक कराई जाएगी। Bihar में Ganga, Son और Punpun नदी का बढ़ा जलस्तर। राज्य में हुई बारिश की वजह से Bihar के कई नदियों का जलस्तर बढ़ने लगा है। बता दें कि राज्य में पिछले 24 घंटे में नदियों के जलस्तर में 8 से 10 सेंटीमीटर तक की बढ़ोतरी हो चुकी है। हालांकि अब भी Ganga समेत कई नदी ऐसे हैं जो खतरे के निशान से लगभग 7 मीटर नीचे है, लेकिन इसके बावजूद भी जलस्तर में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नेपाल में होने वाली बारिश के कारण Bihar की राजधानी पटना के दीघा घाट पर Ganga नदी का जलस्तर पिछले 24 घंटे में 7 सेंटीमीटर बढ़ गया है। वहीं गांधी घाट पर जलस्तर बढ़कर 10 सेंटीमीटर हो गया है। हाथीदह में Ganga नदी का जलस्तर 8 सेंटीमीटर बढ़ गया है। वहीं अगर Son नदी की बात करें तो इसका जलस्तर स्थिर है, जबकि Punpun नदी के जलस्तर में भी बढ़ोतरी हो गई है। बता दें कि श्रीपालपुर में Punpun नदी का जलस्तर 8 सेंटीमीटर बढ़ गया है। Bihar के सड़सठ पदाधिकारी इस साल प्रमोशन से बनेंगे IAS. पिछले चार साल से Bihar प्रशासनिक सेवा से रुका IAS के प्रमोशन का लेकर राज्य सरकार के द्वारा स्क्रीनिंग करके पिछले महीने योग्य अधिकारियों की सूची संघ लोक सेवा आयोग को भेज दी गई है। वहीं यूपीएससी से कुछ अधिकारियों की सेवा पुस्तिका के बारे में पूछे गए सवाल का जवाब भी जुलाई के प्रथम सप्ताह में भेज दिया जाएगा। ऐसे में यह उम्मीद की जा रही है कि यूपीएससी की ओर से जुलाई के अंतिम या अगस्त के प्रथम सप्ताह में साक्षात्कार ले लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्तमान में राज्य में बीप्रेस से IAS कैडर में प्रमोशन वाले 101 पद स्वीकृत है, जिनमें से अभी 70 प्रतिशत खाली हैं। ऐसे में इस वर्ष प्रमोशन से बीप्रेस के पैंसठ अधिकारियों का IAS बनाया जा सकता है। श्रावणी मेले की तैयारियों को दिया जा रहा अंतिम रूप। 4 जुलाई से Bihar के भागलपुर में अगले दो महीने तक लगने वाले विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेले को लेकर तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। बता दें कि कांवड़ियों की सेवा के लिए जिला प्रशासन की ओर से व्यापक इंतजाम किए गए हैं। ऐसे में इन तैयारियों का जायजा भागलपुर के जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन के द्वारा लिया गया। इस दौरान उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि Ganga घाट से लेकर कच्ची कांवड़िया पथ तक रोशनी, शौचालय, पेयजल एवं सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। उन्होंने बताया कि मेले के दौरान सुरक्षा के लिए 2000 से अधिक पुलिस बल की तैनाती की जाएगी। इसके साथ ही Ganga घाट पर महिला पुलिस कर्मियों की तैनाती सादे लिबास में रहेगी। वहीं पूरे मेला क्षेत्र में सीसीटीवी कैमरे से निगरानी रखी जाएगी। इसके अलावा Ganga घाट पर वॉच टावर का निर्माण कराया जाएगा, जिस पर पुलिस बल की तैनाती रहेगी और वे निगरानी रखेंगे। अब Bihar को नहीं खरीदनी पड़ेगी बिजली। अब Bihar को किसी दूसरे राज्य से बिजली खरीदने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब Bihar खुद आत्मनिर्भर हो चुका है। दरअसल Bihar की राजधानी पटना के बाहर स्थित एनटीपीसी के प्लांट से 660 मेगावाट की चौथी इकाई ने सफलतापूर्वक काम करना शुरू कर दिया है। ऐसे में अब Bihar को दूसरे से बिजली खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बता दें कि अब Bihar में एनटीपीसी संयंत्रों के द्वारा बिजली आवंटन 6560 मेगावाट से बढ़कर 6943 मेगावाट हो गया है। हालांकि Bihar का अधिकतम आवश्यक बिजली खपत 6700 मेगावाट है। वहीं वहीं केंद्रीय विद्युत विनियामक आयोग के अनुसार एनटीपीसी बाढ़ के स्टेज एक की दूसरी यूनिट ने full load trial run operation लक्ष्य को सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। ऐसे में बाढ़ संयंत्र स्टेज एक की दूसरी इकाई आधिकारिक तौर पर उत्पादन के लिए तैयार है। Bihar के बाढ़ग्रस्त इलाकों में खुलेंगे अस्थायी अस्पताल व नौका औषधालय। बाढ़ प्रभावित जिलों में जान माल के साथ कई जल जनित बीमारियों के प्रकोप का सामना लोगों को करना पड़ता है। ऐसे में Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा सभी प्रमंडलीय आयुक्त, जिला पदाधिकारी तथा सिविल सर्जन को आवश्यक निर्देश दिया है, जिसमें कहा गया है कि जिला स्तर पर जिला पदाधिकारी की अध्यक्षता में एक महामारी रोकथाम समिति गठित है, जिस, जिसमें डीडीसी, एसपी, सिविल सर्जन, आपूर्ति विभाग, जिला आपदा प्रबंधन विभाग तथा पीएचईडी के पदाधिकारी सदस्य शामिल है। इस पत्र में बाढ़ पूर्व तैयारियों के संबंध में स्वास्थ्य कर्मियों एवं गैर सरकारी संगठनों के साथ मॉक एक्सरसाइज या मॉक ड्रिल का आयोजन नियमित अंतराल पर करने का निर्देश दिया गया। इसके अलावा डेंगू, मलेरिया, कालाजार आदि महामारी के फैलाव पर नियंत्रण पाया जा सके, इसके लिए डीडीटी छिड़काव और फॉगिंग करने का भी निर्देश दिया गया है। जिला या प्रखंड स्तर पर बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने के लिए चिकित्सकों का दल गठन किया जाएगा। पीएचसी या उपकेंद्र, स्कूल, पंचायत भवन आदि में अस्थायी अस्पताल और बाढ़ से घिरे क्षेत्र में सड़क से संपर्क टूटने पर नौका औषधालय का इंतजाम किया जाएगा। शिक्षक नियुक्ति के लिए इतने अभ्यर्थियों ने कराया पंजीयन। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा आयोग की ओर से आवेदन से संबंधित मांगी गई जानकारी से यह बात निकलकर सामने आई है कि Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से शिक्षक नियुक्ति के लिए ऑनलाइन प्राप्त किए जा रहे आवेदन प्रक्रिया में अब तक अस्सी हजार अभ्यर्थियों के द्वारा अपना पंजीयन कराया गया है। वहीं इनमें से इक्यावन हजार अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने अपना आवेदन कर दिया है। मालूम हो कि इस क्रम में कुल दो हजार सात सौ नियोजक शिक्षकों के द्वारा अपना पंजीयन कराया गया है। वहीं इनमें से दो हजार से अधिक ने अपना आवेदन कर दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस भर्ती से एक लाख सत्तर हजार पदों पर शिक्षकों की बहाली की जाएगी। मालूम हो कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख बारह जुलाई तक निर्धारित की गई है।
निचले इलाकों में बाढ़ का अलर्ट जारी। नेपाल में हुई मूसलाधार बारिश के बाद जलस्तर बढ़ने के कारण इंडो नेपाल बॉर्डर पर स्थित गंडक बराज के सभी 36 फाटक खोलकर वाल्मीकि नगर गंडक बराज से एक लाख छब्बीस हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। ऐसे में अब गंडक नदी के जलस्तर में वृद्धि हो गई है, इसलिए हालात को ध्यान में रखते हुए निचले इलाकों में बाढ़ का अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही जल संसाधन विभाग के द्वारा अभियंताओं को सतत निगरानी के आदेश दिए गए हैं, जिसके बाद बराज नियंत्रण कक्ष में चार शिफ्ट की मॉनिटरिंग हो रही है। वहीं प्रशासन की ओर से निचले इलाके में रहने वाले लोगों को सुरक्षित स्थानों पर जाने का आदेश दे दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गंडक बराज की कैपेसिटी 8 लाख क्यूसेक की है। Bihar Sampark Kranti एक्सप्रेस में लगी आग। आज यानी कि शनिवार सुबह दरभंगा से नई दिल्ली जा रही Bihar Sampark Kranti एक्सप्रेस में अचानक से आग लग गई, जिससे कि यात्रियों के बीच अफरा तफरी का माहौल बन गया। बता दें कि ट्रेन के इंजन से चार बोगी बाद के कोच में यात्रियों को आग का आभास हुआ, जिसके बाद ट्रेन को अचानक से रोका गया और आनन फानन में यात्रियों को ट्रेन से बाहर निकाला गया। बता दें कि हादसे को लेकर ऐसा कहा जा रहा है कि कोच के ब्रेक बाइंडिंग में चिंगारी उठने के बाद यह हादसा हुआ। हालांकि इस हादसे में किसी जान माल का नुकसान नहीं हुआ है। रेलवे सूत्रों के अनुसार आग की घटना को समय रहते नियंत्रित कर लिया गया है, जिससे बड़ा हादसा होते बच गया। Bihar में नहीं शुरू हो सकेगा कोयले का खनन। Bihar के पिरपैंती कहलगांव महगामा में कोयले के खनन को लेकर जारी किए गए टेंडर को मिनिस्ट्री ऑफ कोल की ओर से रद्द कर दिया गया है, क्योंकि इन तीनों के सीमावर्ती क्षेत्र के चार कोल माइंस मंदार पर्वत, मर्जा गांव नॉर्थ व साउथ समेत लक्ष्मीपुर नॉर्थ के लिए कार्य एजेंसियों के द्वारा रुचि नहीं दिखाई गई है। वहीं अब जल्द इसको लेकर री टेंडर जारी किया जाएगा। मालूम हो कि इससे पहले भी तीन टेंडर को रद्द किया जा चुका है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो भी कोल माइंस का लीज लेगा उन्हें हर साल नब्बे मीटर के बेस से सत्रह दशमलव पाँच मिलियन टन कोयला का खनन करने की अनुमति मिलेगी। मालूम हो कि मंदार पर्वत कोल माइंस में कोयले का भंडार करीब तीन सौ चालीस दशमलव तीन पाँच मिलियन टन है। इतने बड़े कोयले के भंडारण रहने के बावजूद भी खदान लेने के लिए कोई आगे नहीं आ रहा। Amarnath यात्रा की हुई शुरुआत। आज यानी कि 1 जुलाई से Amarnath यात्रा की शुरुआत हो गई है, जो कि कुल बासठ दिनों तक चलने वाली है। बता दें कि आज तीर्थ यात्रियों का पहला जत्था गांदरबल के बालटाल बेस कैंप से Amarnath गुफा मंदिर के लिए रवाना हो चुका है। इस दौरान गांदरबल के डिप्टी कमिश्नर श्यामवीर के द्वारा श्री Amarnath जी श्राइन बोर्ड के द्वारा कहा गया कि हमने आज तीर्थयात्रियों के पहले बैच को भेजा है। मैं सभी भक्तों की सुखद यात्रा की कामना करता हूँ। श्रद्धालुओं से निवेदन है कि वे उपलब्ध कराई जा रही सभी सुविधाओं का लाभ उठाएं। इस वक्त करीब सात से आठ हजार तीर्थ यात्री हैं। रजिस्ट्रेशन चल रहा है। हमारे स्वयंसेवक हर जगह सहायता के लिए मौजूद है। बता दें कि इस यात्रा के लिए सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए करीब सात हजार जवानों को तैनात किया गया है। दरभंगा में AIIMS निर्माण पर अश्विनी चौबे ने खुलकर बताई सारी बातें। बीते दिन केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे के द्वारा दरभंगा जिले के बहेरी आईटीआई में बीजेपी द्वारा आयोजित महाजनसंपर्क अभियान कार्यक्रम के तहत सभी को संबोधित करते हुए दरभंगा AIIMS के निर्माण को लेकर जानकारी देते हुए बताया गया कि हमने दरभंगा AIIMS के निर्माण को लेकर प्रधानमंत्री से स्वीकृति दिलाई थी। Bihar सरकार द्वारा केंद्र सरकार के साथ एग्रीमेंट भी किया गया था, कुछ जमीन भी दी गई और उसमें से आधी रजिस्ट्री भी करा दी गई थी, लेकिन बाद में मुकर गए क्योंकि इसका शिलान्यास नरेंद्र मोदी करेंगे। उन्होंने कहा कि इसी कारण सीएम नीतीश ने ऐसा जमीन दे दिया जिस पर निर्माण ही नहीं हो सके उन्होंने कहा कि कल ही प्रधानमंत्री ने दरभंगा AIIMS के निर्माण की समीक्षा की है और कहा कि दरभंगा में किसी भी कीमत पर बनकर ही रहेगा। Bihar की जनता इस सल्तू राम से 2024 में सलट लेगी। विपक्षी एकता की बैठक से बीजेपी बेचैन, विजय चौधरी। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के करीबी कहे जाने वाले मंत्री विजय कुमार चौधरी के द्वारा एक बार फिर से बीजेपी और मोदी सरकार पर कई मुद्दों को लेकर तंज कसा गया है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री अपने विधायकों से मिल रहे हैं, वन टू वन बातें कर रहे हैं, तो भी बीजेपी को इससे दिक्कत हो रही है। वहीं जब हम विपक्षी एकता की मीटिंग करते हैं तो बीजेपी बेचैन हो जाती है। इसके साथ ही अब विपक्षी एकता की दूसरी मीटिंग जो बेंगलुरु में होने वाली है, उसको भी लेकर बीजेपी घबराई हुई है। उन्होंने बताया कि बारिश के मौसम में शिमला में विमानों की लैंडिंग में परेशानी होती है, यही वजह है कि शिमला से बेंगलुरु को शिफ्ट किया जाए। इसके साथ ही उन्होंने चुनाव को लेकर कहा कि जेडीयू चाहती है कि आज ही लोकसभा चुनाव हो जाए। लोकसभा चुनाव अगर पहले भी हुआ तो Bihar के साथ साथ जेडीयू भी तैयार है। वर्ल्ड कप 2023 में टीम इंडिया की नैया पार कराने को लेकर क्रिस गेल ने की भविष्यवाणी। वर्ल्ड कप 2023 में टीम इंडिया की नैया पार कराने को लेकर वेस्टइंडीज के दिग्गज बल्लेबाज क्रिस गेल के द्वारा टाइम्स ऑफ इंडिया के साथ बातचीत करते हुए कहा गया कि उनके मुताबिक विश्व कप में भारतीय टीम के सबसे अहम खिलाड़ी जसप्रीत बुमराह और सूर्य कुमार यादव साबित होंगे। उन्होंने कहा कि जसप्रीत बुमराह जाहिर तौर पर मुझे उम्मीद है कि वह वापसी करने में सफल रहेंगे। बुमराह और सूर्य कुमार भारत के लिए प्रमुख खिलाड़ी होंगे। इसके साथ ही उन्होंने एसएच और भारत पाकिस्तान राइवलरी की तुलना पर अपनी बात रखते हुए कहा कि भारत पाकिस्तान एसएच से काफी बड़ा है, यह बेहद विशाल है। विश्व स्तर पर बिलियन लोग इस महामुकाबले को देखते हैं। देखते हैं पंद्रह अक्टूबर को क्या होता है। मैं भी इस मैच को देखने वाला हूँ। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव पाँच शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अनवर करीम खान, नुनू गोलू कुमार, सचिन कुमार, राजकिशोर महतो, कुमारी संजना, सदुल्लाह पलवी, बाबूलाल मरांडी, धीरज कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, जितेंद्र ठाकुर, कन्हैया कुमार, रोशन यादव, नौसद अंसारी, मृत्युंजय कुमार, मुटु रंगीला। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार सरकार को शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2023 में क्या बदलाव करने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।